जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.SCalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty and banknifty में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट ने इंपॉर्टेंट लेवल्स को फॉलो किया है, कल हमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स सेक्टर की ओर ध्यान रखना है। और आज मैंने जो सुबह आपको टेलीग्राम के ऊपर इंपॉर्टेंट अपडेट दी थी, स्पेशली सेक्टर वाइज आपको किस किन सेक्टर्स के ऊपर नज़र रखनी है, होपफुली उससे आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी। तो कल के लिए प्लान बनाते हैं, क्या पूरी स्ट्रेटेजाइज करेंगे ऑप्शन चेन डेटा के साथ। वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक एम है 3000 लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ banknifty की बात करते हैं, क्योंकि रिक्वेस्ट आती है कि banknifty की थोड़ी आ, बात मैं थोड़ा डिले कर देता हूँ, कम करता हूँ, तो banknifty की इस बार थोड़ा ज़्यादा बात करते हैं, क्योंकि banknifty आज हाईली वॉलेटाइल था। मेन रीज़न banknifty में वॉलेटिलिटी का क्या था, इंडसइंड बैंक 11% का फॉल इंडसइंड बैंक पे आया। उसने ओवरऑल जितने भी प्राइवेट सेक्टर बैंक्स थे उस उनके ऊपर प्रेशर डाला। पीएसयूज आपको पता है पिछले कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा मार्केट को आउट परफॉर्म कर रहे थे, तो पीएसयूज के ऊपर भी उस वजह से एक थोड़ा प्रेशर हमें देखने को मिला। But in the end Nifty की स्ट्रेंथ की वजह से banknifty में भी लोअर लेवल से हमें बाइंग आती हुई दिखाई दी। इंपॉर्टेंट लेवल्स हमने क्या डिस्कस किए थे, अगर हम वीकेंड वाली वीडियो की बात करते हैं तो 39,500, 550 का इंपॉर्टेंट हमने सपोर्ट की बात करी थी, मुहूर्त ट्रेडिंग वाले लोज थे। मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने इस लेवल के ऊपर ही ओपन हुआ और उसके बाद ये लेवल को ब्रेक कर दिया और उसके बाद वन साइडेड हमें फॉल देखने को मिला। मार्केट पहले 200 पॉइंट यहाँ तक गिरा, उसके बाद 39,300 का सपोर्ट भी इसने तोड़ के एक बार 39,130 और 39,130 के नीचे के लेवल 38,900, 800 के आसपास जो है वो जाने की कोशिश करी, बट वो मोमेंटम नहीं आ पाया सेलिंग की तरफ banknifty में भी, क्योंकि nifty एक साइड में अगर आप देखें ये आवरली टाइम फ्रेम है, अगर मैं 5 मिनट टाइम फ्रेम लगाता हूँ आज का, तो उसमें अगर आप देखें तो nifty होल्ड कर रहा था जब भी banknifty में सेलिंग आ रही थी उस चीज़ को। रीज़न जो बॉन्ड यील्ड्स में शार्प गिरावट हमें एक से दो दिन में देखने को मिली है, उसकी वजह से आईटी सेक्टर स्ट्रांग रह सकता था। ये सुबह हमारा एक एनालिसिस था और वो मैंने आपके साथ शेयर किया था। अगर आप देखें, मैंने आपको टेलीग्राम पे अगर आपने ज्वाइन नहीं किया अभी तक, 69,000 से ज़्यादा मेंबर्स हो चुके हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में होगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। सुबह हमने क्या डिस्कस किया था, nifty के लिए 18,040-50 एक बहुत इंपॉर्टेंट रेंज है, वो अभी मैं आपको आवरली टाइम फ्रेम में भी दिखाऊंगा क्यों मैं उस रेंज को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बोल रहा था। आज गैप अप ओपनिंग हुई, 18,040 के ऊपर एक बार ओपनिंग पे दिखा रहा था गैप अप ओपनिंग में, बट वहाँ तक कभी ओपन हुआ ही नहीं। 18,010 के आसपास प्रोविजनल ओपनिंग हुई और उसके बाद वहाँ से सीधा सेलिंग हमें देखने को मिली ड्यू टू banknifty.
नीचे की साइड हमने क्या बात करी थी, 17,890, 17,875 इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इसके नीचे जाएगा तो 750 से लेकर 775 स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन जो है वो हमें दिखाई दे रहा था। बट nifty ने उससे पहले ही लगभग 820, 830 के एरिया पे सपोर्ट लेना स्टार्ट कर दिया। nifty में मैंने एक चीज़ आपको बोली थी, if Nifty moves on the upside IT could be in focus due to cooling off in bond yields. US की बॉन्ड यील्ड्स की अगर आप बात करें 1.58, 1.7 इस एरिया में बहुत टाइम तक होल्ड करने के बाद फाइनली 1.45 के आसपास जो है वो बॉन्ड यील्ड्स आती हुई दिखाई दी हैं फ्राइडे के सेशन में। इसकी वजह से अगर आप ओवरऑल यूएस मार्केट का जो IT sector है उसकी तरफ ध्यान दें, उसमें लास्ट वीक काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी, बट वो उसका रिफ्लेक्शन हमें इंडियन IT sector में नहीं मिला था अब तक। तो देर इज़ अ प्रोबेबिलिटी आज के दिन जो, जो थी कि जो, अ, IT stocks है उनके ऊपर हमें नज़र रखनी है, क्योंकि अगर बैंकिंग वीक होगा, कुछ नेगेटिव न्यूज़ आएगी तो IT जो है वो होल्ड करना चाहिए, और ऐसा ही आज के दिन हुआ है। अब हमें कल के लिए क्या देखना चाहिए, nifty ने, banknifty ने, दोनों ने बहुत अच्छी रिकवरी दी है। स्पेशली nifty ने एक बहुत अच्छा एक काइंड ऑफ ब्रेकआउट दिया है। अब इंपॉर्टेंट है कि हमें वर्ल्ड मार्केट से सपोर्ट मिलता रहे, जो, अ, हम लोग अंडर परफॉर्म कर रहे थे। हो सकता है अब जो रिबाउंड हो हमारे मार्केट में वो शार्प हो, शार्पर देन एक्सपेक्टेड हो nifty में या banknifty में। अब कल के लिए हमें क्या देखना है, सबसे पहले ऑप्शन चेन डेटा देख लेते हैं। देखिए ऑप्शन चेन में एक चीज़ हमें क्लियरली दिखाई दे रही है, 18,000 पे जो सबसे बड़ा कॉल राइटर था वो आज भागा है, वो ट्रैप हुआ है और उसने पोजीशन काटी है। अनवाइंडिंग अगर आप देखें 18,000 के ऊपर, अठारह, सत्रह हज़ार नौ सौ पचास के ऊपर कॉल्स की अनवाइंडिंग हुई है। इसका मतलब जो कॉल राइटर्स है वो यहाँ से निकला है। ओवरऑल ये पोजीशन है, बट अगर आप इंट्राडे वाइज भी देखें तो काफ़ी ज़्यादा जो, अ, अ, हमें ग्रीन कलर की इमारतें दिखाई दे रही हैं वो कम हुई हैं। और ये चीज़ आपको क्लियरली दिखाई दे रही होगी, जो रेड कलर की इमारतें हैं, बिल्डिंग्स हैं, 17,900 के ऊपर अच्छी खासी आज के दिन पुट राइटिंग हुई है। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 17,900 के ऊपर बना हुआ है। इसके मुकाबले अगर कहीं पे स्ट्रॉन्ग कॉल राइटर इस वक्त खड़ा है इस लेवल का, तो वो 18,500 से पहले नहीं दिखाई देता। तो इसका क्या मतलब है, 18,500 जा रहा है बाजार, इतना आसान है ऊपर जाना नहीं। कुछ बीच में दिक्कतें हैं, कुछ सपोर्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, माफ़ कीजिएगा, वो हम डिस्कस करेंगे। अभी अगर आप यहाँ पे देखें 18,100 के ऊपर, 18,200 के ऊपर, 18,300 के ऊपर, हर लेवल पे बराबर लेवल की इस वक्त कॉल राइटिंग है ओवरऑल। आज के दिन हालांकि अगर आप देखें तो पुट कॉल रेशियो 0.7 से 0.99 के आसपास आया है। अभी भी पुट कॉल रेशियो ओवरबॉट सिनेरियो में नहीं पहुंचा है। ठीक है, मार्केट ऊपर आया है, इसका मतलब ये नहीं कि पुट कॉल रेशियो ओवरबॉट हुआ है, अभी भी पुट कॉल रेशियो न्यूट्रल आप बोल सकते हैं, ये हमें दिखाई दे रहा है चार्ट के ऊपर। banknifty का अगर मैं पुट कॉल रेशियो बात करता हूँ, banknifty का 0.64 का पुट कॉल रेशियो है, ओवरसोल्ड कैटेगरी पे पहुंच चुका है, पहली चीज। दूसरी चीज 39,500 550 अब ऑप्शन चेन के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट डेटा होगा। क्यों? क्योंकि अगर आप एक चीज देखें 39,000 के ऊपर कॉल राइटर ट्रैप हो चुका है, 400 पॉइंट हम उससे ऊपर हैं।
39,400 के ऊपर कॉल राइटर आज राइटिंग करके गया है और 39,500 के ऊपर अभी भी अच्छी खासी मात्रा में कॉल राइटिंग करी हुई है, ठीक है। ये आज के दिन और राइटिंग हुई है। तो अगर हम 39,500 550 के ऊपर हम थोड़ी देर होल्ड करते हैं, देन प्रोबेबली अगर आज के दिन आईटी ने लीड किया है तो अगर कल के दिन banknifty लीड करता है तो मेरे को सरप्राइज नहीं होगा, ठीक है। तो ये हमारा प्लान होगा according to option chain data और वर्ल्ड मार्केट का हमें सपोर्ट मिलता है तो वो इंपॉर्टेंट है। अब nifty की बात कर लेते हैं। देखिए nifty में ओवरली टाइम फ्रेम मैंने आपके सामने रख दिया है यहाँ पे। जब हम 18,600 से गिरे थे, 18,600 से गिरे थे, उसके बाद जब हमने रिवर्स लिया था इस ट्रेंड लाइन के आसपास हमने जो है रेजिस्टेंस लिया था, ये लेवल था 18,300 350 का। मार्केट में इस लेवल से बहुत स्ट्रॉन्ग और शार्प सेलिंग आई थी, ठीक है। लास्ट टाइम मार्केट ने जब इस ट्रेंड लाइन को छुआ था, यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग शार्प सेलिंग आई थी। आवरली टाइम फ्रेम पे अगर आप देखें तो एक तो ग्रीन कैंडल्स के अलावा हमें ग्रीन कैंडल्स दिखाई नहीं दी और लगभग हमें 600-700 पॉइंट का एक करेक्शन मिला। इस बार मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया और ये लेवल क्यों इंपॉर्टेंट था, क्योंकि ये कॉन्फ्लुएंस पॉइंट है। एक तो ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस है, दूसरा यहाँ पे बार बार जो है एक स्विंग लो तो जो, जो था, जो स्विंग लो था वो स्विंग लो मार्केट ने ब्रेक किया है ऊपर की साइड में। तो अब क्या टारगेट्स निकल के आ रहे हैं पोजिशनली अगर आप बात करें 18,200, 18,350 बिल्कुल पोजिशनली टारगेट हमारे सामने nifty के अंदर निकल के आ रहे हैं। तो इंट्राडे हम किस तरीके से प्ले कर सकते हैं, 5 मिनट टाइम फ्रेम में मैं जाऊंगा। अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग देता है, ठीक है, बहुत बड़ा कोई गैप अप हो जाता है, देन प्रोबेबली मैं आपको थोड़ा कहूंगा कि आप वेट कीजिए, मार्केट को एक थोड़ा डिप लेने दीजिए। डिप आपको कहाँ तक मिल सकता है, डिप अगर आपको मिले अट्ठारह हज़ार एट्टी फाइव, एटीन एट्टी फाइव और eighteen thousand one hundred and ten, ठीक है, इस रेंज तक का अगर गैप अप के ऊपर कोई भी अगर आपको डिप मिलता है तो वो एक आप एक बाइंग अपॉर्चुनिटी की तरह यूज़ कर सकते हैं। हमारा पहला सिनेरियो। दूसरा सिनेरियो अपना क्या बनता है कि अगर मार्केट ऊपर की साइड निकलता है और 18,200 के ऊपर सस्टेन करने लगता है ना, देन हम लोग एक 100 से 150 पॉइंट का एक मूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं 18,300 350 तक का, जो हमें ऊपर की साइड देखने को मिल सकता है। स्टॉप लॉस आप ट्रेल करते चलिएगा, ये हमारा दूसरा एक सिनेरियो बनेगा। वीकनेस अब कब आएगी, जब मार्केट पहले इस सपोर्ट को तोड़ेगा। 18,040, 18,050 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था, उसको ब्रेक किया है तो अब ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन चुका है। इस सपोर्ट को अगर मार्केट तोड़ता है देन यहाँ पे प्रोबेबली वीकनेस आएगी। बट मैं कब वीकनेस को जो है तवज्जो दूंगा, मार्केट अगर इस एरिया को ब्रेक करता है। सत्रह हज़ार आठ सौ, सत्रह हज़ार नौ सौ नब्बे, नौ सौ पिचासी, नाइन एट्टी फाइव का level, seventeen thousand nine hundred and eighty five का लेवल, अगर मार्केट इस लो को ब्रेक करता है, 985 के नीचे दोबारा से जाता है, तब दोबारा से एक सेलिंग प्रेशर आएगा जो मार्केट को पहला टारगेट 950 नीचे की साइड में और दूसरा टारगेट अगर आप बात करें पहला टारगेट हो गया हमारा 950 का, दूसरा टारगेट हम लेके चल सकते हैं 900 का लेवल, ठीक है। तो ये हमारे इंट्राडे लेवल्स होंगे अगर हमें nifty के अंदर कल के दिन प्ले करना है तो। banknifty की अगर मैं बात करता हूँ, देखिए banknifty में क्लियर कट प्लान है। अगर banknifty कल आपको थोड़ा कम गैप अप के साथ फ्लैट ओपनिंग होती हुई दिखाई दे और ऊपर की साइड में अगर banknifty 39,550 के लेवल के ऊपर सस्टेन करता है, 500 550 के ऊपर हमें जो है ऊपर की साइड जाता हुआ दिखाई देता है, then there is a chance, क्योंकि नीचे की साइड कॉल राइटर्स ट्रैप्ड हैं, banknifty हमें जो है 39,750 की तरफ जो है ऊपर की साइड जो है वो लेके जा सकता है। 39,750 उसके ऊपर अगर निकलता है तो 39,850 के टारगेट्स हमें banknifty के अंदर देखने को दिखाई दे सकते हैं। बाकी आप स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहिएगा, वो हमारा इसमें प्लान होगा। नीचे की साइड कहाँ पे वीकनेस आएगी, हमारा सेम लेवल है, अभी भी मैं उस लेवल को लेकर रीइटरेट करता हूँ, 39,300 350 की रेंज बहुत स्ट्रॉन्ग इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। आज के दिन मार्केट ने जब इस सपोर्ट को तोड़ा, 500 पॉइंट का हमें डाउन मूव जो है नीचे की साइड को दिया है। तो अगर ये सपोर्ट कल दोबारा टूटता है देन दोबारा से थोड़ी बहुत वीकनेस दोबारा से दिखाई देगी और एटलीस्ट 100 से 200 पॉइंट का एक डाउनवर्ड मोमेंटम हमें 39,300 के ब्रीच होने पर देखने को मिल, मिलेगा। होपफुली वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।